जब हमारे देश के भारत की अगर राजनीति की बात हो और यहाँ के राजनेताओं की बात हो और उसमें हम लोग अगर राहुल गांधी के बारे में बात ना करें तो मुझे लगता है कि ये राहुल गांधी के साथ नाइंसाफ होगा। तो आज की क्लास में हम लोग क्या करेंगे, राहुल गांधी के बारे में एक तो हम लोग क्या करेंगे, इनका शुरुआत जीवन क्या रहा है उसे भी देख लेंगे, क्योंकि बड़ा एक तरह से दिलचस्प है इनकी कहानी। और इनकी हम लोग राजनीतिक की यात्रा भी देख लेंगे कि किस तरह से इनकी राजनीतिक यात्रा शुरू हुई है। और आप सभी जानते हैं कि इनकी लव स्टोरी भी काफ़ी दिलचस्प है, जिसे आप लोग प्रेम प्रसंग भी कह सकते हैं। और इन इन पर आप देखते हैं इनकी आलोचना भी होती रहती है, कई विवादों से भी घिरे रहते हैं। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि इनका व्यक्तिगत जीवन पूरा हम लोग अंत तक यानी कि अभी तक वर्तमान तक देख लेंगे। आगे क्या होता है आगे आप लोग देखते रहेंगे। और याद रखिए अभी ये कुंवारे हैं, मतलब शादी नहीं की हुई है, तो आप समझ सकते हैं क्या है। लेकिन इनकी लव स्टोरी जरूर हम लोग देखेंगे। तो देख लीजिए, आप लोगों ने फोटो तो देखी ही होगी, इसमें कोई शक भी नहीं है मुझे, क्योंकि ये तो आप लोग बहुत अच्छे से देखते रहते हैं। यह है इनकी पिक्चर। राहुल गांधी तो इनका नाम है और 19 जून 1970 को नई दिल्ली में इनका जन्म होता है। कहाँ? नई दिल्ली में। और अगर हम लोग इनके पिताजी की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि राजीव गांधी थे, जो आप सभी को मालूम होगा कि देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे। फिर आप देखते हैं इनकी माता की बात करें, सोनिया गांधी इनकी माता, जो आप देखते हैं कि अभी लोकसभा सदस्य भी हैं और कांग्रेस की अंतरिम कार्यकारी भी कह सकते हैं, अध्यक्ष भी हैं। यही फैसले लेते हैं जो भी बड़े होते हैं। देख रहे एक नाम और आप लोग उत्तर प्रदेश की राजनीति में काफी देख रहे होंगे, ये है प्रियंका गांधी वाड्रा। ठीक है, ये भी काफी सक्रिय हो गई हैं उत्तर प्रदेश की राजनीति के लिए। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें और उसमें अगर हम लोग स्कूलिंग टाइम की बात करें तो सेंट कोलंबा से कोलंबस स्कूल और दिल्ली और देहरादून स्कूल से the Doon school Dehradun से इनकी शुरुआती शिक्षा होती है। फिर आप देखेंगे कि सेंट स्टीफन कॉलेज दिल्ली और द हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से ये आगे की कॉलेज की पढ़ाई करते हैं। एमफिल ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज से ये अपनी पढ़ाई करते हैं। और आप देखेंगे कि इन राजीव गांधी साहब की हत्या कर दी गई थी। उसके बाद एक आप देखते नहीं कि माहौल बन जाता है परिवार में, तो इन्हें बाहर भेज दिया गया था पढ़ाई के लिए। और ऐसा कभी कहा जाता है कि वहाँ नाम बदल के इन्हें रहना पड़ा। ठीक है, अगर हम लोग इनके शौक की बात करें तो पढ़ना और यात्रा करना इनका शौक है और आप लोग देखते भी रहते होंगे। अगर हम लोग इनके कुछ प्रोफेशनल बैकग्राउंड की बात करें तो London based management consulting firm Monitor Group के साथ कुछ समय तक इन्होंने काम भी किया है। और 2002 में मुंबई की company backups service private limited के डायरेक्टर के रूप में भी काम किया है। लेकिन आप जानते हैं कि एक राजनीतिक परिवार में आपने जन्म लिया हुआ है तो एक तरह से एक तरह से परंपरा बनी हुई है कि आप राजनीति में आना आपकी एक तरह से मजबूरी कह लीजिए, जो भी कहना हो। बाकी भी देश के जितने भी नेता हैं, हम लोगों ने बात की हुई है, उसमें अखिलेश यादव को देख लीजिए, ऑस्ट्रेलिया से पढ़ के आए, फिर से राजनीति में शामिल हो गए। इससे पहले और चले जाइए आप लोग, चौधरी चरण सिंह के बारे में सुना होगा, हमारे देश के प्रधानमंत्री रहे हैं। उनके बाद अजीत आए, अजीत सिंह, वो बाहर से पढ़े लिखे थे, उन्होंने भी राजनीति को चुना है। और एक बात और बताऊं, हो सकता है दूसरी जगह आपको सफलता बहुत लंबे समय में मिली, और सफलता का मतलब मेरा समझ रहे हैं ऐसा आराम, लेकिन राजनीति में आप देखेंगे कि राजनीति में बहुत जल्दी आगे निकल जाते हैं अगर आपकी अच्छी पहुंच होती है, अगर अच्छी आपकी बैकग्राउंड होता है। और आप देखिए कि राहुल गांधी को तो एक तरह से आप कह सकते हैं राजनीति उन्हें मिली हुई थी, किसमें, पारिवारिक बैकग्राउंड रहा है, समझ रहे हैं आप लोग। इनकी अगर हम लोग राजनीतिक दल की बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए हैं और आप सभी जानते हैं कि कांग्रेस वही है, 1885 में इसकी स्थापना हुई थी। लेकिन आप सभी लोगों को यह भी मालूम होगा कि आज की कांग्रेस में और आज़ादी के पहले की कांग्रेस में जमीन आसमान का फर्क था। इसलिए आपने देखा होगा कि कांग्रेस को खत्म करने की बात की गई थी। आप देखिए कि गांधी साहब हों, गांधी जी हों, कि कांग्रेस को यहीं खत्म कर दी जाए, क्योंकि आगे चल के क्या हसर होगा कांग्रेस का, इसका फायदा भी होगा। आगे है अगर हम लोग राजनीतिक यात्रा की बात करें राहुल की, तो शुरुआत में तो आप सभी जानते हैं कि इनका मन राजनीति में नहीं था और आप जानेंगे कि राजीव गांधी का भी नहीं था। उसके बाद आपने सोनिया का भी देखा है, सोनिया गांधी का भी काफ़ी इनकी राजनीति में दिलचस्पी नहीं थी, आप परिस्थिति भी कह सकते हैं, जो भी कह सकते हैं। लेकिन फिर आप देखेंगे कि 2004 में राजनीति में कदम रखते हैं और राहुल गांधी को इनके परिवार की राजनीतिक इमेज का काफी लाभ हुआ है।
आप समझ रहे हैं, क्योंकि एक तरह से इनका पूरा परिवार राजनीति से रहा है। इनके दादाओं को परदादाओं पर आप लोग चले जाइए तो इन्हें काफी फायदा रहा है। राहुल गांधी के राजनीतिक करियर की अगर हम बात करें तो 2004 में राहुल गांधी अपनी खानदानी गढ़ उत्तर प्रदेश में के अमेठी निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा सदस्य के रूप में चुने गए। आप जानते हैं कि लोकसभा सदस्य में जो होता है इसे डायरेक्ट आपकी जनता चुनती है, समझ रहे हैं आप लोग। तो डायरेक्ट ये क्या हुआ, 2004 में अमेठी निर्वाचन क्षेत्र लोकसभा क्षेत्र से ये सदस्य चुने जाते हैं। और आप सभी जानते हैं कि 2019 के पहले तक ये इनका गढ़ रहा है अमेठी। इसके बाद आप देखेंगे कि राहुल गांधी ने अपनी मां और कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी जी के साथ सरकारी कार्यक्रम और पार्टी की बैठकों में हिस्सा लिया और यहां से राहुल गांधी सक्रिय होते हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि सन 2006 आता है और राहुल गांधी ने अपनी बहन, बहन प्रियंका गांधी के साथ मिलकर अपनी पार्टी के लिए जमकर प्रचार प्रसार किया। फिर आप देखेंगे 24 सितंबर सन 2007 में राहुल गांधी को भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव के रूप में नियुक्त किया जाता है। और याद रखिए, मुझे लगता है कि देखिए किसी भी पार्टी में अगर लोकतंत्र कहें तो अब मुश्किल लगेगा देखने को। किसी भी पार्टी का आप लोग उठा के देख लीजिएगा, बेटे उनके मिलेंगे, बेटियां मिलेंगी, तो मुझे लगता है कि अब किसी के बारे में कहना भी एक तरह से गलत है, क्योंकि हर पार्टी में अगर आपको इस तरह का देखने को मिलेगा परिवारवाद, किसी भी पार्टी को देख लीजिए देश की, सपा हो, बासपा हो, आप देखिए टीएमसी हो, आपकी बीजेपी हो, कांग्रेस हो, जेडीयू हो, आरजेडी हो, जितनी भी आपकी देश में राजनीतिक पार्टियां हैं, सब में परिवार भरा भरा हुआ है। तो मुझे लगता है कि अब किसी के बारे में कहना अच्छी बात नहीं है। साल 2008 में राहुल गांधी ने युवा राजनीति में सुधार के लिए एक महत्वपूर्ण कदम उठाया और इसके विस्तार के लिए करीब 40 सदस्यों को युवा कांग्रेस में शामिल किया। इस दौरान देखेंगे युवा कांग्रेस में करीब 25,000 सदस्यों की बढ़ोतरी दर्ज की गई है, क्योंकि उस समय आप देखेंगे काफी युवा हैं थे। कौन? राहुल। आज भी आप लोग युवा ही तो मानते हैं। साल 2009 आता है फिर, और साल 2009 में आप देखते हैं कि लोकसभा चुनाव होता है और राहुल गांधी अमेठी निर्वाचन क्षेत्र से जीत दर्ज करते हैं और अपना मतलब एक तरह से लोकसभा सीट को कायम रखते हैं। यहाँ भी इन्हें चुनाव जीत जाते हैं। इस चुनाव में आप देखेंगे राहुल गांधी करीब आठ दिनों तक पूरे देश का दौरा भी किया था और करीब एक सौ अट्ठाईस, एक सौ पच्चीस रैलियों को संबोधित किया था, जो 2009 के आपके लोकसभा चुनाव हुए थे। फिर आप देखेंगे साल, साल 2013 आता है और राहुल गांधी को राष्ट्रीय कांग्रेस के उपाध्यक्ष यानी कि जो कांग्रेस पार्टी थी इसके उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया जाता है। फिर आप देखेंगे कि सन 2014 का लोकसभा चुनाव आता है, जिसमें आपने देखा होगा नरेंद्र मोदी की काफी हवा चल रही थी।
इस चुनाव में भी आप देखेंगे कि ये अपनी अमेठी की लोकसभा सीट पर जीत हासिल कर लेते हैं। और बाकी आप देखेंगे देश में कई जगह कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो जाता है, कांग्रेस बुरी तरह से हार जाती है, लेकिन राहुल गांधी अपनी सीट किसी भी तरह से बचा लेते हैं। लेकिन आगे आप देखेंगे राहुल गांधी के दिन बुरे चलते हैं। और आप सभी जानते हैं कि 2019 में फिर से लोकसभा चुनाव होते हैं आपके सत्रहवीं लोकसभा के। और आपने देखा है कि इस समय बीजेपी की और तगड़ी हवा चल रही थी। तो आपने देखा है कि 2019 के आम चुनाव में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने उत्तर प्रदेश की अमेठी और केरल की सबसे वीआईपी सीट वायनाड सीट से लोकसभा चुनाव का लड़ा। और इसमें आप देखेंगे राहुल गांधी वायनाड से तो चुनाव जीत जाते हैं, लेकिन अपनी जो परंपरागत सीट थी अमेठी, यहां से चुनाव हार जाते हैं। और उन्हें इसका एहसास कह लीजिए, जो भी कहना हो, पहले हो चुका था। इसीलिए आप देखेंगे कि दो सीटें उन्होंने चुनी थी। और यहां आप देखेंगे स्मृति ईरानी 2019 का अमेठी लोकसभा सीट जीत लेते हैं और राहुल गांधी की जो परंपरागत सीट थी ये हार जाते हैं। और इसके बाद आप देखेंगे 2019 के लोकसभा चुनाव में मिली हार के बाद राहुल गांधी ने कांग्रेस अध्यक्ष, अध्यक्ष पद से अपना इस्तीफा दे देते हैं। और आप देखेंगे केवल वो वायनाड से, वायनाड से, केरल से अभी वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष हैं, माफ करिए लोकसभा सदस्य हैं। अध्यक्ष कहाँ से बात आ रही है? फिर अध्यक्ष अगर हम लोगों ने राहुल को बना दिया तो ओम बिरला साहब कहाँ जाएंगे? तो याद रखिए वर्तमान में ये लोकसभा सदस्य हैं। अब बात आती है इनके विवादों की, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि विवादों से भी काफी जुड़े हुए हैं राहुल। तो राहुल गांधी विवादों में तब आए जब उनके द्वारा बताए गए नाम और जन्म की तारीख और उनके कॉलेज प्रमाण पत्र में दर्ज नाम और उनकी तारीख में असमानता के कारण उनकी काफी आलोचना हुई है। और यही माना जाता है कि जब राजीव गांधी की हत्या हुई उसके बनाम इसके बाद ये क्या करते हैं कि नाम बदलते हैं और दूसरे देश में रहते हैं, विदेश में रहते हैं। तो यहां आप लोग देख सकते हैं। फिर आप देखेंगे राहुल गांधी द्वारा हिंदू उग्रवाद और इस्लामी आतंकवाद पर टिप्पणी की गई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि हिंदू उग्रवाद इस्लामी आतंकवाद किससे ज्यादा खतरनाक है। इस विवाद इस पर टिप्पणी के कारण उन्हें कड़ी आलोचनाओं का भी सामना करना पड़ा था। और आप देखेंगे राहुल की इन्हीं टिप्पणियों की वजह से बीजेपी को काफी मजबूती भी मिली हुई थी। एक नकारात्मक छवि उभर के आती है, समझ रहे हैं आप लोग, हिंदू विरोधी नेता बता दिया जाता है। और आप देखिए कि विपक्ष पार्टियां बैठी रहती हैं इसमें ताक में।
उत्तर प्रदेश की एक लड़की ने राहुल पर आरोप लगाते हुए कहा था, उन्होंने उनके दोस्त के साथ मिलकर मेरा इनका बलात्कार किया था, लेकिन आपने देखा है कि सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा जांच के दौरान उन्हें आरोप मुक्त कर दिया गया था। तो इस तरह के देखिए आरोप लगते रहते हैं नेताओं पर, लेकिन कोर्ट में किसे सजा होती है, कोर्ट किन्हें मतलब आरोप मुक्त कर देता है, ये तो आगे की बात होती है। तो ये आरोप भी लगा था, और आरोप लगता है तो शुरू में आप देखते हैं कि आलोचना होना शुरू हो भी हो जाती है। वो निर्दोष है या नहीं है ये हमारा समाज नहीं देखता है। पहले ही उसे एक तरह से अगर उसका नाम भी जुड़ जाता है तो उसे आप समझिए कि एक तरह से आरोप मतलब मर दिया, मतलब क्लियर हो चुका है। राहुल गांधी ने विवादास्पद बयान देते हुए कहा था, गरीब केवल एक मन की अवस्था है, और जिसमें उन्हें उन्हें कड़ी आलोचना का सामना भी करना पड़ा था। और एक तरह से आप कहिए कि वो मंजे हुए नेता नहीं थे शुरू में, आप समझ रहे हैं, क्योंकि आप देखिए कि बाहर पड़ा हुआ एक तरह से कितना भारत की राजनीति को समझ पाएगा। आप किसी भी नेता को देख लीजिए, बाहर से पढ़ के आए हुए हैं, ये क्या है लोकली मतलब मोदी साहब को देख लीजिए और भी किसी को देख लीजिए, ये मतलब इसी धरती पर मतलब इन्होंने पूरा समझा है उसे, राजनीति को बचपन से लेकर, तब आप कह सकते हैं कि ये बड़े मतलब मंझे हुए नेता हैं। फिर आप देखेंगे कि मई 2011 में भट्टा पारसौल गांव में किसानों के साथ एक राजमार्ग परियोजना के खिलाफ विरोध प्रदर्शन के दौरान उत्तर प्रदेश द्वारा पुलिस द्वारा उन्हें गिरफ्तार भी किया गया था। फिर आप एक ने एक और सुना होगा आप लोगों ने, बहुचर्चित नेशनल हेराल्ड मामले में उन पर भ्रष्टाचार का आरोप भी लगाया गया था। तो ये भ्रष्टाचार भी लगते रहते हैं। कुछ आलोचनाएं और भी आप देख सकते हैं। सन 2006 की आखिर में न्यू ब्रिज ने आरोप लगाए कि उन्होंने हार्वर्ड विश्वविद्यालय और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में अपनी डिग्री पूरी नहीं की थी या मॉनिटर ग्रुप में काम नहीं किया था। तब राहुल गांधी के कानूनी मामलों की टीम ने जवाब में एक कानूनी नोटिस भेजा था और जिसके बाद वे जल्दी से मुकर गए या पहले के बयानों का योग किया गया। तो ये भी आलोचना यहाँ भी देखते रहते हैं। फिर आप देखेंगे राहुल गांधी ने 1971 में जो पाकिस्तान की टूटने, आपने देखा होगा कि 1971 में हमारा पाकिस्तान से युद्ध होता है। उसके बाद आप देखते हैं कि नया देश बांग्लादेश उभर के आता है, ये इंदिरा गांधी के समय की बात कर रहा हूं। तो अपने ही परिवार की सफलताओं में गिना और इस बयान ने भारत में कई राजनीतिक दलों के साथ ही विदेश कार्यालय के प्रवक्ता सहित पाकिस्तान के उल्लेखनीय लोगों से आलोचना का को आमंत्रित किया और प्रसिद्ध इतिहासकार इरफान हबीब ने कहा कि यह कहना बांग्लादेश आंदोलन का अपमान था। तो यहाँ भी उनकी आलोचना की गई है।
फिर आप देखेंगे कि 2007 में उत्तर प्रदेश के चुनाव अभियान के दौरान उन्होंने कहा कि यदि कोई गांधी नेहरू परिवार से राजनीति में सक्रिय होता है होता तो बाबरी मस्जिद नहीं गिरी होती। इसे पी नरसिंह राव पर हमले के रूप में व्याख्या किया गया था और उन्नीस सौ बानवे में मस्जिद के विध्वंस के दौरान प्रधानमंत्री थे। आप समझ रहे हैं? तो प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री के बयान ने भाजपा, समाजवादी पार्टी और वाम के कई सदस्यों के साथ विवाद शुरू कर दिया। दोनों हिंदू विरोधी और मुस्लिम विरोधी के रूप में उन्हें उपाधि देकर स्वतंत्रता सेनानी और नेहरू गांधी परिवार पर उनकी टिप्पणी को कि भाजपा के नेता वेंकैया नायडू द्वारा आलोचना की गई थी और उन्होंने पूछा कि गांधी परिवार आपातकाल लगाने की जिम्मेदारी लेगा। किसने कहा था? वेंकैया नायडू ने। और आप लोग समझिए कि इस तरह के अगर आप लोग बयानबाजी करते हैं कि मंदिर नहीं गिराया जाता या मंदिर मस्जिद नहीं गिराई जाती, तो आप एक समुदाय के एक तरह से विरोधी हो जाते हैं। और आप देखिए कि आज कांग्रेस की छवि किस तरह से उभेरी जा रही है, हिंदू विरोधी, इन्हीं बयानों के कारण आप देखेंगे, समझ रहे हैं आप लोग। लेकिन आपने देखा होगा 2014 से पहले आप लोग जाइए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काफी बयानबाजी करते रहते थे, लेकिन 2014 से जब से वो प्रधानमंत्री बने हुए, कहीं उन्होंने ना तो किसी समुदाय के बारे में किसी तरह का कोई बयानबाजी नहीं की हुई है। वो सबको लेकर चलने की बात करते रहते हैं। अब कितना ले के चल पाते हैं कितना नहीं, लेकिन डायरेक्ट उन्होंने बयानबाजी नहीं की है। तो आप समझ रहे हैं। फिर आप देखेंगे कि 2008 में आखिर में राहुल गांधी पर लगी एक स्पष्ट रोक ने उनकी शक्ति का पता चला। मुख्यमंत्री, जो मुख्यमंत्री मायावती थी 2008 में, ने गांधी को चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय में छात्रों को संबोधित करने के लिए सभागार का उपयोग करने से रोक दिया था। उसके बाद राज्य के राज्यपाल श्री टीवी राजेश्वर ने विश्वविद्यालय की कुलपति वी के सूरी को हटा दिया था। टीवी राजेश्वर गांधी परिवार के समर्थक और श्री सूरी के नियोक्ता थे। इस घटना को शिक्षा की राजनीति के साक्ष्य के रूप में उद्धृत किया गया है और अजीत निनान द्वारा टाइम्स ऑफ इंडिया में एक व्यंग्य चित्र में लिखा गया वंश संबंधित प्रश्न उत्तर राहुल जी के पैदल सैनिकों द्वारा दिया जा रहा है। खैर छोड़िए, इस तरह की आलोचनाएं होती रहती हैं। फिर आप देखेंगे सेंट स्टीफन कॉलेज में उनका दाखिला विवादों से भरा हुआ था, क्योंकि एक प्रतिस्पर्धात्मक पिस्तौल निशानेबाज के रूप में उन्हें उनकी क्षमताओं के आधार पर कॉलेज में भर्ती किया गया था, जो विवादित था। उन्होंने शिक्षा के एक साल बाद 1990 में उस कॉलेज को छोड़ दिया था। तो इस विवाद, इससे भी विवाद से जुड़े हुए हैं।
उनका एक और बयान था, अपने कॉलेज सेंट स्टीफन में उनके एक वर्ष के निवास के दौरान कक्षा में सवाल पूछे वाल, पूछने वाले छात्रों को छोटा समझा जाता था। इस पर कॉलेज प्रशासन की तरफ से एक तेज प्रतिक्रिया हुई थी और कॉलेज प्रबंधन ने कहा कि जब वह सेंट स्टीफन कॉलेज में पढ़ाई कर रहे थे तब सवाल पूछना कक्षा में अच्छा नहीं माना जाता था, ज़्यादा सवाल पूछना तो और भी क्या था, और भी नीचा माना जाता था। और महाविद्यालय के शिक्षकों ने कहा कि राहुल गांधी बयान ज़्यादा से ज़्यादा उनका व्यक्तिगत अनुभव हो सकता है। सेंट स्टीफन स्टीफेंस में शैक्षिक वातावरण की सामान्यता ऐसा नहीं है। और एक बात आप लोग भी ध्यान रखा करिएगा, जब भी आप लोग क्लास में कहीं जाते हैं तो सवाल पूछा करिए जो नहीं आ रहा होता है, क्योंकि देखते हैं कि आजकल सवाल पूछने से डरते हैं, और अब तो ठीक हो गया है, लेकिन पहले और भी देखते थे आप लोग कि डरते थे। सन 2009 में भी ब्रिटेन के विदेश सचिव डेविड मिलीबैंड के साथ उत्तर प्रदेश में उनके संसदीय निर्वाचन क्षेत्र में अमेठी के समीप एक गांव में उनके गरीबी पर्यटन यात्रा की काफी आलोचना की गई थी। इसके अतिरिक्त मिलीबैंड द्वारा आतंकवाद और पाकिस्तान पर दी गई सलाह और श्री प्रणब मुखर्जी और प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के साथ निजी मुलाकातों में उनके द्वारा किया गया आचरण इनकी, इसकी इनकी सबसे बड़ी कूटनीतिक भूल मानी जाती है। तो यहाँ भी उनकी काफ़ी आलोचना होती रहती है। वो कुछ नया करने की शुरू करते हैं, वो उल्टा दाव पड़ जाते हैं, सीधा सा कह सकते हैं आप लोग। जुलाई 2017 में भारत और चीन के बीच आपने देखा है कि डोल डोकलाम विवाद होता है और ऐसा माना जाता है कि राहुल गांधी चीनी राजदूत से गुपचुप गुपचुप तरीके से मिले थे। इसका भी विवाद का विषय बन गया था, आपने देखा है काफी आलोचना भी की गई थी। और यही परिस्थिति आप देखिए कि इनके चुनाव हारने का कारण बनाते हैं, समझ रहे हैं। 2018 में राजस्थान चुनाव में उनकी जाति को लेकर काफी विवादास्पद रही, ये भी बना रहा। लेकिन अब हम बात करते हैं इनकी लव स्टोरी के बारे में, राहुल गांधी की लव स्टोरी के बारे में। तो राहुल गांधी की गर्लफ्रेंड के लिए हमेशा वेरोनिक कार्टेली का नाम सामने आया है और ऐसा माना जाता है कि देखिए इसमें मैंने अभी राहुल गांधी ने अपनी आत्मकथा नहीं लिखी है, समझ रहे हैं आप लोग, तो सही कह पाना कि कितना सही है कितना गलत है ये मुश्किल है। लेकिन अभी कई वेबसाइट पर मैंने देखा है कि ये आंकड़े मिले हुए हैं कि 1990 के दौरान इंग्लैंड में मिले थे और जब राहुल गांधी वहां पढ़ाई कर रहे थे और दोनों के बीच गहरा रिश्ता भी बन गया और दस, दस सालों तक ये साथ भी रहे हैं। दोनों कई बार आप देखेंगे कि मैच देखते भी दिखे, अंडमान में छुट्टियां मनाते भी दिखे और राहुल भारत वापस लौटने के बाद दोनों की कोई खबर सामने नहीं आई। फिर आप देखेंगे सन 2003 में वेरोनिक फिर एक बार राहुल और उनके परिवार के सदस्यों के साथ देखी गई केरल और लक्षद्वीप में।
इसके बाद आप देखेंगे आगे कोई फिर से चर्चा नहीं मिली। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि 2004 में एक इंटरव्यू के दौरान राहुल ने खुद कबूला था कि वेरोनिक उनकी गर्लफ्रेंड यानी कि उनके प्रेमी, प्रेमिका, प्रेमिका रही है। और याद रखिए, ऐसा माना जाता है कि वेरोनिक स्पेन मूल की थी, वो एक वास्तुकार थी, ठीक है। और 2004 के बाद आप देखेंगे कि कोई खबर नहीं है और आज तक भी खबर नहीं है। अगर आपको कहीं मिलते हैं राहुल तो पूछ लीजिएगा। इसके अलावा आपने देखा होगा कि एक और इनकी कहानी, एक और कहीं आपका देखेंगे इनकी प्रेमिका का नाम आता है। 2012 की एक रिपोर्ट्स के अनुसार राहुल का अफेयर अफगानिस्तान के राजा रह चुके मोहम्मद जहर शाह की पोती नोअल जहर से भी रहा था। देखिए ये क्लियर नहीं है, मैं पहले भी बता रहा हूँ। राहुल नोअल को लोगों ने भारत और भारत के बाहर भी कई बार साथ देखा था। और न्यूज के अनुसार नोअल ने कैथोलिक धर्म को अपना लिया था और वे राहुल गांधी, राहुल इटली में सोनिया गांधी के घर में बने चैपल में साथ में प्रार्थना करते थे। लेकिन कहते हैं कि ये ज़्यादा समय तक नहीं चल पाया, दोनों अलग हो गए। और 2013 में नोअल ने मिस्र के राजा से शादी कर ली थी। तो ये भी इनकी लव स्टोरी फैल ही मानी गई है। अब देखिए, अब आपको मिले राहुल, आप खास हों राहुल के, राहुल गांधी साहब के, तो आप उनसे पूछिएगा क्या इसी का कुछ गम है कि इसी में मतलब आगे आप देख रहे हैं कि अभी तक शादी नहीं की हुई है। तो ये आप लोगों का कर्तव्य है, अगर आप लोग कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए हैं, कि अपने नेता के बारे में पूछिए, उनका दुख दुख दर्द बांटने की कोशिश कीजिए। राहुल गांधी से जुड़ी हुई कुछ पुस्तकें, इन्हें भी याद रखिए। राहुल पहली आधिकारिक आत्मकथा, इस किताब को जतिन गांधी और बीनू संधू ने लिखा है, जो गांधी परिवार को करीब से दिखाती हैं और लेखक राहुल गांधी के आपका जीवन, उनकी सोच और आगे के कार्य को विस्तार से बताते हैं। इसमें एक है आपकी डिकोडिंग राहुल गांधी, इसे आरती रामचंद्रन ने लिखा है और आरती ने राहुल के साथ कई इंटरव्यू भी किए थे। इसी के बारे में पुस्तक में विस्तार से लिखा गया है और इसके साथ ही राहुल के करीबी लोगों के साथ हुए इंटरव्यू को भी किताब में लिखा गया है। और देखिए, लव स्टोरी के बारे में कोई खुल के थोड़ी बोलेगा। अब राहुल गांधी के साथ क्या हुआ है, शादी क्यों नहीं की है या क्या है, ये सब राहुल गांधी ही बेहतर जानते होंगे। और आत्मकथा लिखने वालों को उतनी जानकारी सामने वाला बताएगा तभी तो वो उस किताब में लिखेंगे कुछ। तो ये कहानी रही है। हो सकता है प्रधानमंत्री बनने का वेट कर रहे हों, उसके बाद वो अपना इंटरव्यू दें। तो दिलचस्प होगा देखना कि क्या कहते हैं, क्योंकि काफ़ी सफ़र ढलता जा रहा है। खैर छोड़िए, देख लीजिए इनके बारे में, राहुल गांधी के बारे में भी जान लीजिए। चलिए हम लोग प्रियंका गांधी के बारे में आगे बात करेंगे, क्योंकि आजकल राजनीति में वो भी काफ़ी एक्टिव हैं, तो उनकी भी हम लोग जन्म कुंडली देख लेंगे।